नमस्कार, न्यूस क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कारिक्रम, इतिहास के पन्ने मेरी नजर से। आपको याद होगा इसी साल 28 मई को प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी ने बड़ी धूमधाम के साथ भारत के नए संसत भवन का उद्गाटन किया था। उस अफसर पर हमने एक एपिसोड भी किया था। आप जानते हैं कि मोदी भाजपा के नेता और प्रधानमंत्री होने के साथ साथ सबसे पहले राष्ट्रिय स्वहिम सेवक संग के एक वफादार प्रचारक भी हैं। और आप निश्चित रूप से इस तथे से भी अवगत होंगे कि राष्टे स्वमसेवक संग के स्थापना डॉक्टर केशव बलिराम हेडगेवार ने विनायक दामोदर सावरकर की एक छोटी पुस्तिका से प्रेरित होकर की थी जिसका पहला शीर्षक था Essentials of Hindutua 28 मई सावरकर की जैनती भी है उनका जनम उसी दिन 1883 1883 में हुआ था इसमें कोई संदे नहीं है भारत के पार्लिमेंटरी और कॉंसिटूशनल इतिहास के एक लैंडमार्क दिवस को वीडी सावरकर के साथ कॉंस्चिसली जोडा गया था नए संसद भावन का उद्गाटन के तमाम उकेशन्स होने के बावजूद मोदी सरकार ने सावरकर की बर्थ अनेवसरी को ही क्यों चुना था ये सरकार सावरकर के प्रती इतनी आकशित क्यों है मोदी धरसल अपने पॉलिटिक्स को स्ट्रेंग्दन करने के लिए सावरकर को एक सिंबल के तौर पर यूज करते हैं उनका कहना है कि कॉंग्रेस ने अपने सिलेक्टेड नेताओं को बढ़ावा दिया है और सावरकर जैसे महतवपूर्ण और वीर राष्ट्रवादियों को नहीं इसी साल 28 मई को जैसे कि उन्होंने 2014 से हर साल किया है मोदी ने संसद के सेंट्रल हॉल में सावरकर के चित्र के सामने कुषपांजली अर्पित की लेकिन ऐसा उन्होंने नए संसद भवन का उद्गाटन करने के बाद किया हलाकि मोदी ने अपने रेडियो कारिकरम मन की बात के 101st एपिसोड में सावरकर का उलेक किया था लेकिन उन्होंने नए संसद भवन में अपने भाशन में ऐसा नहीं किया शायद उन्हें इस बात की चिंता थी कि उस सॉलेम उकेशन पर सावरकर के बारे में कुछ कहना कुछ ज्यादा ही हो जाएगा गौर तलब है सिर्फ मोदी ही नहीं बलकि पूरा संग परिवार सावर करके जीवन से जुड़ी एक और बहुत बड़ी सालगिरा को पूरी तरह से मिस कर गया ये वर्ष दरसल Essentials of Hindutva की शताबदी वर्ष भी है इतिहासकार विनायक चतुरवेदी ने अभी याद दिलाया कि ये पुस्तिका मई 1923 में ही प्रकाशित हुई थी ठीक उसी मही ने जब नए संसत भावन का उधगाटन हुआ था प्रफिसर चतुरवेदी ने पिछले साल Hindutva and Violence, V.D. Savarkar and the Politics of History नाम की किताब लिखी थी लगभग 500 पेजेस की ये पुस्तक सावरकर की राजनेतिक विचारों पर सबसे बहतरीन पुस्तक है जून के अंतिम सप्ता में दे हिंदू अखवार में एक लेख में चतुरवेदी ने लिखा In the recent Halabalu about the opening of the new parliament building on V.D. Savarkar's 140th birthday on May 28, another anniversary went unnoticed May 23 was the centenary of the publication of Savarkar's Essentials of Hindutva The foundational text was forgotten by Hindutva Wadis This should not come as a surprise to anyone who follows contemporary politics in India For Hindutva Wadis, the idea of reclaiming Savarkar as a hero is more important than any of his writings BJP के लिए Savarkar एक राजनेतिक व्यक्तित्वों के रूप में अधिक महत्वपूर्ण है एक विचारक के रूप में नहीं mythology गरते समय पूरे संग परिवार ने Savarkar के किताबों और अन्य लेखन को लोकप्रिय बनाने के लिए शायद ही कोई प्रयास किया है ये बात RSS के foundational text के बारे में भी विशेश रूप से सच है Essentials of Hinduत्व की बात कर रहा हूँ Savarkar Hinduत्व शब्द का प्रयोग करने वाले पहले विक्ति नहीं थे ये शब्द 19th century या 19th सदीज के अंच से बंगाली सामाजिक राजनेतिक शब्दावली में socio-political vocabulary का हिस्सा रहा था लेकिन सावरकर ने ना केवल इस शब्द को लोक्रिय बनाया बलकि ये भी स्पष्ट किया कि उनके अनुसार हिंदुत्व और हिंदुइजम अलग-अलग थे सावरकर ने लिखा Hinduism is only a derivative, a fraction, a part of हिंदुत्व Had not linguistic usage stood in our way, then Hindu-ness would have been a better word than Hinduism as a near parallel to हिंदुत्व संग परिवार द्वारा आम लोगों को इस theoretical पुस्तिका को समझाने की कोशिश नहीं करने का एक कारण ये है कि सावरकर को भी हिंदुत्व क्या है उसके मूल पर बहुत कम clarity थी उन्होने लिखा, the ideas and ideals, the systems and societies, the thoughts and sentiments which have centered round this name are so varied and rich, so powerful and so subtle, so elusive and yet so varied that the term हिंदुत्व defies all attempts at analysis, defies all attempts at analysis मतलब नहीं हो पा रहा था उनसे भी, एक और असमंजस की बात है essentials of हिंदुत्व को लेकर, वो है किताब का नाम क्या है essentials of हिंदुत्व या हिंदुत्व बाई अमराथा, मराथा सावर करने अपने लिए उपनाम चुना था उसका इस्तिमाल किया था, ये title वही है जो 1923 के प्रथम संसकरन के शीशक प्रिश्ट पर छपा था लेकिन page 1 पर शीशक essentials of हिंदुत्व दिखता है चतुरवेदी के अनुसार लंडन के ब्रिटिश लाइबरीरी में एक और कॉपी है वहाँ शीशक है हिंदुइजम, बाकी किताब 1923 के संसकरन से के बिलकुल समान है 1938 में दिल्ली में एक संसकरन प्रकाशित हुआ लेखक का नाम यहाँ आता है स्वतंत्रवीर विनायक दामोदर सावरकर इसमें किताब का नाम हिंदुत्व है अगले दाई ओर के पेज पर Who is a हिंदु छपा है भाई पर्मानंद इस संसकरन की forward लिखते हैं और वे पुस्तक को हिंदुत्व के रूप में address करते हैं Essentials of हिंदुत्व नहीं कहते हैं और ना ही Who is a हिंदु 1949 तक जब पुस्तक का चौथा संसकरन प्रकाशित हुआ शीशक में और परिवर्तन हुए अब बहार की dust jacket में हिंदुत्व लेकिन अंदर के title page पर Who is a हिंदु चपा हुआ है चतुरवेदी लिखते हैं 1989 में प्रकाशित छटे संसकरन के dust jacket पर हिंदुत्व दिखाई देता है लेकिन title page पर शीशक दिया गया है हिंदुत्व, Who is a हिंदु Confusion को और बढ़ाने के लिए पुस्तक के page 1 पर शीशक Essentials of हिंदुत्व के रूप में है जैसा कि 1923 के मूल संसकरन में है वही jacket title, title page और running hedge 2003 के 2003 के संसकरन में पाए जाते हैं लेकिन वीर सावर करके Selected Works का 2007 का जो संसकरन है उसके volume chart के पुस्तक का शीशक केवल Essentials of हिंदुत्व के रूप में लिस्टेड है सावर करके सभी लेखों का एक official website भी है www.savarkar.org पर ये पुस्तिका Essentials of हिंदुत्व के रूप में सूची बद है शुरुवाती वर्षों में जब मैंने संग परिवार पर लिखना शुरू किया तो ये बहुत ही confusing लगता था कि किताब का नाम क्या है इसलिए random ढंग से तीनों शीशक का उप्योग किया गया हिंदुत्व, Essentials of हिंदुत्व and Who is a Hindu इस confusion को अंततर चतुरुवेदी ने शोध द्वारा सेटिल किया अगर किताब का शीशक क्या है हमारे पास इतने प्रशन है उसको लेकर तो किताब के केंद्रिये विचार कितने जटिल होंगे आप सोच सकते हैं इसका अंदाजा आप बिलकुल लगा सके होंगे चतुरुवेदी ने हमारा ध्यान सावरकर पर बन रही एक फिल्म की ओर खीचा अपने आर्टिकल में उसी हिंदु अख़बार में स्वतंत्रवीर सावरकर इस फिल्म का नाम है और इसका निर्देशन संदीप सिंग कर रहे है पिछले साल फिल्म का एक पोस्टर रिलीज किया गया था पोस्टर में सावरकर द्वारा दी गई हिंदुत्व की परिभाशा को बदल दिया गया है लेकिन क्योंकि इस फिल्म को उन लोगों से मंजूरी मिल गई है जो माइने रखते हैं इसे विरोध का सामना नहीं करना पड़ेगा हिंदुत्व समर्थक सावरकर के तरकों को नहीं जानकर भी अपनी राजनिती को और आगे बढ़ा सकते हैं लेकिन जो लोग सावरकर और उनके समर्थकों के विचार का मुकाबला करना चाते हैं उनके लिए सावरकर को पढ़ना और समझना अनिवारे है यदि आप शुरू करना चाते हैं तो Essentials of Hinduत्व से बहतर और क्या हो सकता है Centenary Year में वो भी नमस्कार यदिता है